Hello everyone, welcome to A A online solution. कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं साइंस के पंद्रह नहीं चौदह क्वेश्चंस, जो कि आपको बारह क्वेश्चन सही करना है, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे, चौदह क्वेश्चन साइंस के लेकर आए हैं हम और आपको बारह क्वेश्चन सही करना है। ये मेरे तरफ से टारगेट है। अगर आप चौदह में से चौदह सही करते हैं तो वो मेरे तरफ से एक्सीलेंट रहेगा, वेरी गुड। और मेरा टारगेट है बारह बारह आपको कंप्लीट करना है। तो आप लोग रेडी हैं? ये साइंस के क्वेश्चंस काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन है, शायद आप लोग चौदह में से चौदह करेक्ट कर पाओ। ओके, आप लोग तैयार हो जाएं। और जो नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, ये आपका हक बनता है। सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करने हैं। ओके, चलिए लाइक करना है आपको। पहला नंबर सवाल देख लीजिए। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो क्वेश्चंस आपके स्क्रीन के सामने आएगा, एक क्वेश्चन का आंसर बता बताने के लिए आपको दस, दस सेकेंड का आपको टाइम दिया जाएगा और दस सेकेंड के अंदर में आपको जो है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। और लास्ट में ये भी बताना कि आप जो है कितना में से कितना आंसर सही किए हो, ठीक है, कितना सवाल सही किए हो, कमेंट बॉक्स में बताना। चलो पहला नंबर सवाल आपके स्क्रीन के सामने, आप लोग तैयार हो जाओ। दस सेकंड का टाइम मिलेगा आंसर बताने के लिए। पहला नंबर सवाल कहता है हीरा का रंग कैसा होता है? टाइम शुरू होता है अब। सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, रंगहीन होता है। मैंने आपको बताया हूँ, आ, बताया है कि एक आंसर यानी कि एक क्वेश्चन का आंसर बताने के लिए दस सेकेंड का आपको टाइम दिया जाएगा, इसी के अंदर में आपको जो है बताना है। तो हीरा का रंग रंगहीन होता है, डी ऑप्शन राइट होगा। होप कि आपने इसका आंसर राइट दिए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से सबसे खराब कोयला किस किस में है? यानी कि ये चारों ऑप्शन में से खराब कोयला कौन से किस्म के हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, पीत, है ना। क्या होगा हमारा? ए ऑप्शन राइट होगा, पीत। वीडियो फास्ट करेंगे, जल्दी से आप लोग आंसर बताना क्योंकि आपको टाइम यहाँ पर दस सेकंड दिया जा रहा है। हीलियम के नाभिक में होता है, बताइए हीलियम के नाभिक में क्या होता है? पाँच सेकेंड हो चुका है, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा सी, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, है ना। हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और वीडियो के एंड में बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में कितना सवाल में से आप कितना सवाल सही किए हो, ठीक है, कितना का जवाब आप सही दिए हो। ओके, अगला सवाल देखो, इनमें से कौन अर्धचालक नहीं है?
टाइम शुरू है, आप लोग आंसर बताते जाएं। तो फोर का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी कि दोनों। फोर का नहीं नहीं फोर का हमारा डी ऑप्शन राइट होगा, जेनॉन, ठीक है, जेनॉन अर्धचालक नहीं है हमारा। देखो सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, तो यहाँ पर जेनॉन अर्धचालक नहीं है, सवाल में नहीं पूछा था, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, उत्तल लेंस उपयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी कि हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया में उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है, जो कि हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन प्राप्त होता है। राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि डालिया के जड़ों से इंसुलिन प्राप्त होता है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, कॉकरोच के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? भाई टाइम शुरू है, आप लोग जल्दी से आंसर बताएं। सही आंसर ऑप्शन हो जाएगा हमारा सेवन का डी, तेरह। कॉकरोच के हृदय में कोष्ठों की संख्या तेरह होती है, यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मूत्र का पीला रंग होने का क्या कारण है? एट नंबर सवाल का आंसर बताएंगे आप लोग। सही आंसर हो जाएगा हमारा इनमें से कोई नहीं, ना ही हीमोग्लोबिन के कारण और ना ही यूरोक्रोमी, यूरोक्रोम के कारण और ना ही हीमोसाइनिन के कारण, यानी कि ऑप्शन डी राइट होगा, मूत्र का पीला रंग होना। अगला क्वेश्चन देख लो, अर्धचालक में ताप बढ़ाने पर क्या होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा नाइन का बी, प्रतिरोध घटता है। अगर आप अर्धचालक का ताप यानी कि अर्धचालक में ताप को बढ़ाएंगे तो उसका प्रतिरोध जाहिर सी बात है कि वो घटेगा, बी ऑप्शन राइट होगा। होप कि आपने इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट दिए हैं। अगला क्वेश्चन, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? शायद ये आ, आपका सोशल साइंस का क्वेश्चन आ गया हो, तो आप लोग आंसर बताएंगे, शायद ये आंसर इसका याद होगा आपको। बिल्कुल टेन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर गांधी जी को महात्मा की उपाधि, सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, वन मिनट, ये क्वेश्चन शायद, अच्छा मैं एक बात आपको बताने के लिए भूल गया, ये साइंस का वीडियो नहीं है बल्कि ये साइंस और सोशल साइंस दोनों मिला हुआ है, ठीक है। जैसे कि हमने अभी दस नंबर सवाल तक पहुंचा, जो कि हमारा सी ऑप्शन राइट हुआ था, रविंद्रनाथ टैगोर। और ये आपका इलेवन नंबर सवाल जो कि सोशल साइंस से है, कोई बात नहीं मैंने गलत बोल दिया शुरू में, सोशल साइंस दोनों होगा, ठीक है। बारह ग्यारह नंबर सवाल कहता है, भारत की अधिकांश जनसंख्या अर्थव्यवस्था के क्षेत्र किस, अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में संलग्न है? जल्दी बताओ आप लोग इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर इलेवन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, प्राथमिक अथवा कृषि क्षेत्र, ठीक है, प्राथमिक अथवा कृषि क्षेत्र, यहाँ पर ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्लियर है। अगला सवाल देख लीजिए आप, इनमें से कौन सी मुद्रा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में प्रचलित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी डॉलर, है ना, यानी कि अमेरिका में डॉलर चलता है जी, याद रखेंगे, यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाटलिपुत्री नहीं, पाटलिपुत्र किसके समय में मगध की राजधानी थी? जल्दी बताओ इसका आंसर। शायद ये टाइप में मिस्टेक हो गया हो, सोशल साइंस, साइंस में सोशल साइंस मिल गया। अब अब की बार अलग-अलग सब्जेक्ट्स की रहेगी। अगर मैथ का लाऊं तो मैथ में पूरा क्वेश्चन रहेगा, साइंस का लाऊं तो साइंस का पूरा क्वेश्चन रहेगा, सोशल साइंस का लाऊं तो सोशल साइंस का पंद्रह क्वेश्चन रहेगा। तो ये मिक्स हो गया है, कोई बात नहीं, अगली बार से पूरा, आ, कंप्लीट होकर आएगा, ठीक है। तेरह का सही आंसर ऑप्शन हो जाएगा डी, चंद, आ, उदास उदाइन, ठीक है, तेरह का डी हो जाएगा उदाइन। और ये ज़रूर बताना आपने कितना सवाल सही किया है, बारह का टारगेट रखता हूँ। चलो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, लाल कुर्ती का गठन किसने किया था? जल्दी बताओ आंसर, टाइम शुरू है आपका।
तो यहाँ पर चौदह का सही आंसर ऑप्शन हो जाएगा हमारा चौदह का डी, गैरीबाल्डी, ठीक है। लाल कुर्ती का गठन गैरीबाल्डी ने किया था, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। होप कि आपने चौदह में से बारह क्वेश्चन सही किए होंगे। अगर चौदह में से चौदह जिन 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 का सही हुआ है या चौदह में से तेरह, मेरे तरफ से एक्सेलेंट। अगर आप अपना आ, जितना सही हुआ है वो अगर आप बताना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हो, ठीक है, वो बेहतर रहेगा आपका। और ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो आएगा वो होमवर्क रहेगा, जो कि इसका आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। ओके, तो आप लोग रेडी हैं, मैं आपके स्क्रीन के सामने लाता हूं। आ, हो सके तो आप आंसर बता देना अभी, लेकिन होमवर्क वाला आंसर कमेंट बॉक्स में बता देना, उसका आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, याद रखना, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या कहता है हमारा होमवर्क, तीन कठिया प्रणाली किन पर लागू हुई थी? ऑप्शन ए उद्योगपतियों, बी व्यापारियों, सी श्रमिकों, डी किसानों। हो सके तो इसका आंसर बता दो, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में भी बता दो इसका आंसर, मैं देख सकूं सबका आंसर, और नेक्स्ट वीडियो में इसका मैं आंसर बता दूंगा। ओके, अब अब जो है ना आप लोगों को क्या काम करना है, बता दो कितना में से कितना आपका सवाल सही किया गया है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने चौदह क्वेश्चन डिस्कस किया है, ये बता दो आपने चौदह में से कितना सवाल सही किया है। नेक्स्ट अगले दिन से आपकी तैयारी बहुत मस्त रहेगी और एक ही चैप्टर से पूरा लाऊंगा, जैसे कि साइंस हो गया तो साइंस का पंद्रह में से बारह सही करो, इस प्रकार लाऊंगा। अलग-अलग सब्जेक्ट का पूरा क्वेश्चन रहेगा, इसमें मिक्स हो गया, सॉरी, है ना। तो बताओ जल्दी से, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपके लिए। ओके, thank you, bye.